नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से मेरे चैनल N.P Group में। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे एक नई जानकारी दोस्तों आई है, नई खबर आई है। और नई खबर दोस्तों ये है कि जो भी यमुना एक्सप्रेस वे पर जो भी यात्री सफ़र करते हैं दोस्तों, ये उनके लिए बहुत खास जानकारी है, बहुत ही खास खबर है। तो आप इस वीडियो को शुरू से एंड तक देखिए, क्या जानकारी है तो चलिए बात करते हैं यमुना एक्सप्रेस वे पर। देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है यमुना एक्सप्रेसवे पर एक फरवरी से महंगा होगा सफ़र। अब देखिए दोस्तों ये महंगा क्यों हो रहा है, क्या है इसकी जानकारी तो ले लेते तो बने रहिए हमारे साथ। यमुना एक्सप्रेसवे पर सफ़र करने वाले लोगों को एक फरवरी से बढ़ा हुआ टोल देना पड़ेगा। जेपी इंफ्राटेक ने यमुना एक्सप्रेसवे पर स्ट्रीट लाइट लगाने के लिए अथॉरिटी और शासन से 20 पैसे प्रति किलोमीटर सेंस लगाने की मांग की थी। इस पर अथॉरिटी ने शासन के निर्देश पर 15 पैसे प्रति किलोमीटर सेंस लगाने की मंजूरी दी है। यमुना एक्सप्रेसवे पर आए दिन हो रहे हादसों को लेकर सीएम ने लखनऊ में सुरक्षा को लेकर मीटिंग की थी। इसमें Yamuna authority, पुलिस प्रशासन और जेपी इंफ्राटेक कंपनी के अधिकारी शामिल हुए थे। इसमें यमुना एक्सप्रेसवे पर सफर कर कैसे सुरक्षित बनाया जाए, इसको लेकर विचार हुआ था। इसके बाद Greater noida से आगरा तक एक सौ अड़सठ किलोमीटर पर स्ट्रीट लाइट लगाने का फैसला लिया गया था। सुरक्षा ऑडिट का काम पूरा हो गया है। ऑडिट करने वाली टीम जल्द रिपोर्ट सौंपेगी। एक्सप्रेसवे पर स्पीड लिमिट घटा दी गई है। स्ट्रीट लाइट लगाने का काम 14 जनवरी से शुरू होगा। पहले चरण में Greater noida से जेवर टोल प्लाजा 40 मीटर की दूरी पर एक्सप्रेसवे के सेंट्रल वर्ज पर सोलर स्ट्रीट लाइट लगाई जाएंगी। छः महीने में कुल इकतालीस सौ पच्चीस लाइट लगाई जाएंगी। यमुना एक्सप्रेसवे अथॉरिटी के सीईओ ने बताया कि यमुना एक्सप्रेसवे पर लोगों का सफ़र सुरक्षित करने के लिए 14 जनवरी से स्ट्रीट लाइट लगाई जाएंगी। इसके लिए 15 पैसे प्रति किलोमीटर सेस लिया जाएगा।
तो देखिए, ये जानकारी थी दोस्तों यमुना एक्सप्रेस वे की। और इसमें देखिए कहाँ कहाँ पर क्या हो रहा है, कहाँ कहाँ पर लाइट लगाई जाएंगी दोस्तों, और ये काम कब से शुरू हो रहा है, इसमें पूरी जानकारी दी गई है। और आपको जो टैक्स है वो कितना देना पड़ेगा, कितना आपको एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ेगा, तो दोस्तों उसकी जानकारी थी इसमें। आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए दोस्तों, और इस वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद दोस्तों।